Good morning and Jai Hind to all of you. Welcome to our YouTube channel. I am your Hindi teacher Mrs Pallavi. तो बेटा आज हम आपको संज्ञा के बारे में बताएंगे और आप बेटा ये पिक देख कर के परेशान मत होइएगा कि मैम मेरे पास ये बुक नहीं है। हाँ बेटा आपके आपकी ये बुक नहीं है, लेकिन मैं आपको एक थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज देना चाह रही हूँ, संज्ञा के बारे में मैं आपको बताना चाह रही हूँ, इसलिए मैंने आपको संज्ञा यहाँ पर ये पिक लेकर के मैं आई हूँ और संज्ञा के बारे में मैं आपको थोड़ा सा ज्ञान करवा देती हूँ। क्योंकि बेटा आप जब सेकंड में जाएंगे तो आपके संग और भी बहुत सारे आपको हिंदी व्याकरण में पढ़ने पड़ेंगे, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, वाक्य, है ना। लेकिन आज हम आपको सिर्फ संज्ञा के बारे में बता देते हैं कि संज्ञा क्या है, आप ये जान लीजिए। संज्ञा है जैसे किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। ठीक है, जैसे इसमें देखिए आप पिक में देख रहे हैं, लड़की रस्सी कूद रही है, चार मीनार हैदराबाद में है, बिल्ली कुर्सी पर बैठी है, बगीले बगीचे में झूले लगे हैं। ठीक है, तो बेटा ये सब जो नाम आए हैं ना, ये संज्ञा है हमारे। ठीक है, नाम जो होते हैं वो संज्ञा होते हैं। जैसे नैना व्यक्ति का नाम है, बिल्ली प्राणी का नाम है, चार मीनार हैदराबाद बगीचा जगह के नाम है, रस्सी कुर्सी झूले वस्तु के नाम है। ठीक है बेटा, ये सब हमारे संज्ञा हैं, इन्हें हम संज्ञा कहते हैं ना। आपको हम समझने के लिए बस ये पिक से आपको हम समझा दे रहे हैं कि संज्ञा क्या होते हैं। व्यक्तियों के नाम, वस्तुओं के नाम, जगहों के नाम, पशु पक्षियों के नाम, त्योहारों के नाम, दिनों के नाम, महीनों के नाम, नदियों के नाम। ठीक है, ये सब हमारे संज्ञा हैं। तो कि आपको संज्ञा की परिभाषा मैं अभी आप पढ़ लीजिए, उसके बाद मैं आपको संज्ञा की परिभाषा दे देती हूँ। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। बहुत छोटा सा बेटा, एकदम छोटी सी परिभाषा है, आपको एक दिन, एक मिन, एक घंटे में याद हो जाएगा। कुछ बच्चों को तो दस मिनट में याद हो जाएंगे। बहुत छोटा सा है। देखिए मैं फिर से बोल रही हूँ कि किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं, है ना। एकदम इजली छोटा सा है, है ना। जैसे जैसे ये आपका हो गया वस्तु, इसमें आपको मैंने बताया ना व्यक्तियों के नाम में हो गए। ठीक है, व्यक्तियों के नाम में माँ संचिता, कोई भी नाम ले लीजिए। वस्तुओं के नाम में मेज, कंप्यूटर, पेंसिल ले लीजिए। जगहों के नाम में लाल किला, बाजार, विद्यालय, कुछ भी ले लीजिए। पशु पक्षियों में आपको तो पता ही है, शेर, मोर, हाथी, है ना। त्योहारों के नाम में दीपावली है, क्रिसमस है, दशहरा है, आप ये नाम ले सकते हैं। दिनों के नाम में सोमवार, मंगलवार ले सकते हैं। महीनों के नाम में जनवरी, फरवरी। नदियों के नाम में आपको पता ही है गंगा, यमुना। ठीक है बेटा, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और मैं इसकी परिभाषा आपको लिख करके अलग से पिक दे दूंगी ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है बेटा, और अगर थोड़ी सी भी प्रॉब्लम लगी, दिक्कत लगी है बेटा, तो आप मुझसे तुरंत पूछिएगा, मैं उसके आंसर दूंगी आपको। Okay, thank you, have a nice day.